आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। तो यूपी में निकाय चुनाव के पहले चरण का चुनाव प्रचार अब खत्म हो गया है। अंतिम दिन सभी प्रत्याशियों ने रैली के जरिए प्रचार किया और जनता से वोट देने की भी अपील की है। इसी रैली के बीच प्राइम टीवी भी प्रत्याशियों के पास जाकर उनके एजेंडे पर बात करती हुई नजर आई है। इसी कड़ी में हमारे संवाददाता सागर थापा ने राजधानी लखनऊ की इटौंजा नगर पंचायत के वार्ड नंबर एक के सभासद पद की निर्दलीय प्रत्याशी रागिनी राव और उनके पति जितेंद्र राव से खास बातचीत की है।
नगर निकाय के इस खास कार्यक्रम में आज लखनऊ से चलकर प्राइम टीवी की टीम इटौंजा पहुँची है। हमारे साथ नगर पंचायत इटौंजा वार्ड नंबर एक के प्रत्याशी के पति हैं, इनसे ही बात करते हैं। सर, क्या शुभ नाम है आपका और कहां से आप चुनावी मैदान में उतरे हैं?
सर्वप्रथम तो प्राइम टीवी न्यूज को बहुत बहुत धन्यवाद जो हमारे यहाँ उपस्थित हुए हैं। और मेरा नाम जितेंद्र कुमार राव, वार्ड नंबर एक, सभासद प्रतिनिधि, वाइफ हमारी प्रत्याशी हैं सभासद।
राव जी, ये बताइए कि इससे पहले भी निवर्तमान आपकी पत्नी ही पार्षद रही हैं, तो क्या कुछ ऐसे विकास कार्य, भाभी पार्षद रही हैं, क्या कुछ ऐसे विकास कार्य हैं जो अब तक अधूरे रह गए, इस बार वो पूरे किए जाएंगे?
विकास कार्यों में सर्वप्रथम तो यहाँ पर पानी की जल निकासी की समस्या बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है इटौंजा में, जो कि हमारे सांसद जी, मुख्यमंत्री जी तक आवाज़ उठाई गई है। इसके लिए हम जो है सांसद भवन दिल्ली गए थे पानी की समस्या को लेकर के, और सभी लोगों को जानकारी है कि पानी की बहुत बड़ी समस्या है। और हम जनता से निवेदन करते हैं कि इस बार अवसर मिलता है तो हम इस पानी की समस्या की आवाज़ जो है उठाएंगे और समस्या को दूर किया जाएगा। इसके साथ साथ हमारे वार्ड में जो है शादी विवाह के लिए कोई जगह नहीं है जहां पर जो है शादी विवाह के लिए जो है छोटा मोटा कार्यक्रम किया जा सके। इसके लिए छोटा सा पीछे तालाब बना हुआ है जो कि आबादी की जगह है। हम चाहते हैं कि वहाँ पर जो है छोटा मोटा पार्क बनवा दिया जाए, जिससे जो है शादी विवाह और मुंडन के कार्यक्रम वहाँ पे संपन्न हो। और इसके अलावा पानी की समस्या, बिजली की समस्या और साफ साफ सफाई, पेय पेय पानी, जल सब दुरुस्त कराया जाएगा।
चूँकि सुरेश जी, जाहिर सी बात है क्योंकि सड़कों का भी यहाँ पर काफ़ी बुरा हाल है और कहीं ना कहीं पानी भी जो नालियाँ हैं वो भी बजबजा रही हैं, तो कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि पाँच साल जो बीते हैं उसमें कुछ इन विकास कार्यों पर ध्यान नहीं दिया गया या फिर कोई और वजह रही होगी।
चूँकि वर्तमान सभासद जो रहे, चेयरमैन रहे हैं, तो मानसिक रूप से संतुलन का गड़बड़ हो गया था, इसलिए नगर पंचायत से हमें पूरी तरीके से सपोर्ट नहीं मिल पाया है और जो साफ़ सफाई में कमी रही है उसको इस बार जो है पूरी तरीके से दुरुस्त किया जाएगा। इसके साथ साथ तीन सड़कें हमारे वार्ड में बनवाई गई हैं।
चूँकि सत्रह हज़ार सत्रह लाख रुपए का अनटाइड बजट आया हुआ था, जिसमें हमने हमको चार लाख बहत्तर हज़ार रुपये का बजट मिला, तो थोड़ा सा जो है जहाँ पे जल भराव ज़्यादा था उस जगह पे रोड बन गई है। इसके अलावा आगे पीछे जो पानी की समस्या बनी हुई है, इस बार उसको भी हम कोशिश करके बजट ला करके उसको भी दूर करेंगे।
चलिए अच्छी बात है। सुरेश जी, एक और चीज़ है कि देखिए, जाहिर सी बात है आप निर्दलीय प्रत्याशी हैं, तो कहने का अगर जीत कर आते हैं, अगर जनता जीत का आपके सर पे ताज पहनाती है, तो क्या आपको लगता है कि आप किसी पार्टी विशेष के साथ रहेंगे? क्योंकि तमाम पार्टियां हैं और तमाम बहुत विपक्षी दल भी हैं यहाँ पर जो आपके अगेंस्ट खड़े हैं, तो क्या लगता है किससे कड़ा मुकाबला है आपका और किसको सपोर्ट करेंगे अगर आप जीतने के बाद फिर से मैदान में उतरते हैं?
हमारी जनता अगर हमको जिताती है तो चूँकि जो गवर्नमेंट इसमें चल रही है और विकास का एक रास्ता होता है, सांसद निधि और विधायक निधि, अन्य प्रकार के बहुत सारी योजनाएं जो गवर्नमेंट से चल रही हैं, उनको लाने के लिए हमें उनसे ताल्लुकात बनाना पड़ेगा। और ये कहना उचित नहीं है अभी कि हम उस पार्टी में या इस पार्टी में हम जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। और विकास के लिए, अपनी जनता के विकास के लिए, अपने वार्ड के विकास के लिए हमको जो भी रास्ता अपनाना पड़ेगा हम उसको अपनाएंगे।
चलिए अच्छी बात है, जो आपका विचारधारा से बहुत अच्छी बात है। एक चीज़ और है सुरेश जी, अगर आप जनता आपको वोट दे तो क्यों दे?
जनता हमको वोट इसलिए दे चूँकि विगत पाँच वर्षों में हमने पैंतालीस जो है निःशुल्क बिजली के कनेक्शन, साठ राशन कार्ड अपने वार्ड में और आलमोस्ट नब्बे कॉलोनियाँ निर्माण करने में हमने सपोर्ट किया। इसके अलावा जो है सुरक्षा बीमा योजना हो गई और उज्ज्वला गैस कनेक्शन हो गए हमने करवाए हैं। इसके साथ साथ सुरक्षा बीमा योजना हो गई, किसान सम्मान हो गया और लेबर का कैंप लगवा करके यहाँ पर लेबर कार्ड, आयुष्मान कार्ड और ई श्रम कार्ड, इसके अलावा कोरोना काल के समय हमने काफ़ी जो है कैंप लगा करके लोगों को जो है वैक्सीन लगवाने का कार्य किया है और राशन बंटवाने का काम किया है। इस तरीके से जो है हमें उम्मीद है कि हमें जो है जनता वोट देगी और हम विजयी होंगे।
चलिए मैम, सभासद प्रत्याशी हैं, इनसे ही एक बार अपील मांग लेते हैं, आप अपनी क्षेत्र की जनता से अपील कर दीजिए।
सभी वार्डवासियों से मेरा हाथ जोड़कर निवेदन है कि उगता हुआ सूरज पर मोहर लगा के भारी बहुमत से विजयी बनाएँ।
आपने सुना, हमारे साथ थे प्रत्याशी और प्रत्याशी के पति जितेंद्र राव जी, जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि अगर जनता उनके सिर पर दोबारा से ताज पहनाती है तो जीत का, जीतने के बाद पूरी तरह से क्षेत्र का विकास करेंगे और जो भी निधियां होंगी उन्हें जनता तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करेंगे। कैमरामैन अरविंद के साथ सागर थापा, इटौंजा, लखनऊ। नगर।
तो 4 मई को लखनऊ में जो जनता है वो अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेगी, लेकिन इस दौरान जो तमाम पार्टियों के जो प्रत्याशी हैं, चाहे वो निर्दलीय ही क्यों ना हो, वो लगातार ये जनता से अपील करते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर जनता उनके पक्ष में वोट देती है तो वो अपने क्षेत्र के साथ साथ लखनऊ का ही नहीं बल्कि अपने जो पूरे प्रदेश है कहीं ना कहीं उसका भी विकास करने में एक अहम भूमिका निभाएंगे और एक अहम रोल अदा करेंगे। फिलहाल हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस।